में देखते हैं 26, x-1, y में x plus 3 is greater than 2, ठीक है, चलिए अब इसके बाद हम लोग देखते हैं, 2 को इधर लगते हैं, x-1, y में x plus 3 is greater than 0, इधर LC में ले लेते हैं, x plus 3, x minus 1, minus, 2 in 2 में x plus 3 कर देते हैं, is greater than 0 हो जाएगा, ठीक है, अब इसके बाद देखते हैं, चलिए, यहां x-1, और minus का 2x, minus का 6, y में x plus 3 is greater than 0, चलिए अब यहां पर देखते हैं, उपर minus का x, minus का 7, y में x plus 3 is greater than 0, यह हैं अब इसके बाद देखते हैं, हम लोग क्या करते हैं, यहां पर हम लोग बात करते हैं, critical point के लिए, तो minus x minus 7 equal to 0, और दूसरा x plus 3 equal to 0 में 0 ले लें आप x का value minus का 7, and x का value यहां पर minus का 3, ठीक है, अब इसके बाद देखते हैं, हम लोग यहां पर critical point होगे, critical points जो होगे, वो क्या हो जाएंगे, minus का 7 and minus का 3, चलिए अब इसके बाद देखते हैं, साइन स्कीम बात करेंगे, इसके, इसके साइन स्कीम की, यहां पर लिखते हैं, minus infinity, इज़र प्लस infinity, minus 7, और यहां पर minus का 3, यहां क्या लिखते हैं, साइन स्कीम, साइन स्कीम औफ, minus x minus 7, y में x plus 3, चलिए यहां पर इन दोनों के बीच में, जैसे minus 80 रख देते हैं, तो उपर positive हो जाएगा, और नीचे आपका negative, यहां नीचे निगेटिव हो जाएगा, चलिए यहां पर इन दोनों के बीच में, जैसे minus 6 रख देते हैं, minus 6 रख देते हैं, और यहां नीचे भी negative, तो positive हो जाएगा, इन दोनों के बीच में, जैसे मालों, मैं यहां पर 0 रख देता हूँ, तो यह minus 7 और नीचे प्लस रख देते हैं, तो नीगेटिव हो जाएगा, तो हमें 0 से greater की बात करने हैं, यहां पर ही सकता है, कि therefore minus x minus 7, y में x plus 3 is greater than 0, when x belongs to, कि इसके minus 7 से 3 के बीच में, critical point, y में x plus 3 is greater than 2, when x belongs to minus 7 to minus 3, समझ गया, कोई दिकर भी है,